नमस्कार, मैं हूं अंशिता। भाजपा वालों को मोदी का गुरु बोझ लगता है। आप जानते ही हैं कि मोदी अपना गुरु किसे मानते हैं। सही पहचाना, शरद पवार को। लेकिन अमित शाह तो कह रहे हैं कि शरद पवार महाराष्ट्र पर बोझ है। मतलब जिसके सामने मोदी तक नतमस्तक होते हैं, उनकी तारीफें करते हैं, उन्हें अमित शाह बोझ बता रहे हैं। अमित शाह शरद पवार की आलोचना करते हुए कह रहे हैं कि पिछले 50 साल से महाराष्ट्र उनका बोझ ढो रहा है। आज तक उन्होंने क्या किया यही बता दें। महाराष्ट्र में सियासी घमासान जारी है। एनडीए में भी सीटों पर पेच फंसा हुआ है। शिंदे, बीजेपी और अजीत पवार के बीच सीटों पर बहस छिड़ी हुई है। लेकिन इसी बीच गृह मंत्री अमित शाह जलगांव में रैली को संबोधित करने पहुंचे थे, जहां उन्होंने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के संस्थापक शरद पवार, उद्धव ठाकरे और कांग्रेस पर जमकर निशाना साध दिया। उन्होंने कहा कि मैं तो पवार साहब को कहता हूं कि मोदी साहब को 10 साल हुए, आपको तो 50 साल से महाराष्ट्र की जनता ढो रही है, सहन कर रही है। 50 साल तो छोड़िए, आप 5 साल का हिसाब दे दीजिए जनता को। यही नहीं, परिवारवाद पर भी उन्होंने शरद पवार को घेर लिया। उन्होंने कहा कि शरद पवार को बेटी को सीएम बनाना है।
ये परिवारवादी गठबंधन, इनका लक्ष्य क्या है? सोनिया जी का लक्ष्य है राहुल बाबा को प्रधानमंत्री बनाना। शरद पवार जी का लक्ष्य है इनकी बेटी को मुख्यमंत्री बनाना।
अब जरा सोचिए कि गृह मंत्री अमित शाह उन्हें बोझ बता रहे हैं, उनकी आलोचना कर रहे हैं, जिन्हें कभी खुद मोदी ने अपना राजनीतिक गुरु बताया था। यहां तक कि ये कहा था कि शरद पवार से ही राजनीति के गुण सीखे हैं। शरद पवार का ये पावर ही है जिन्हें खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार माना था कि उन्हें राजनीति शरद पवार ने उंगली पकड़कर सिखाई। बात 2014 की है, जब शरद पवार के जन्म स्थान बारामती में चुनावी सभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एनसीपी सुप्रीमो की तारीफ के पुल बांधने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। वो यहां तक कह गए थे कि देश को शरद पवार के राजनीतिक अनुभव की जरूरत है। यही नहीं, कृषि विज्ञान केंद्र के उद्घाटन के बाद पीएम मोदी ने शरद पवार के घर पर भोजन भी किया था। इसके ठीक एक साल बाद 2016 में पुणे में शरद पवार के बसंत दादा शुगर इंस्टीट्यूट के कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे नरेंद्र मोदी ने अपने भाषण में फिर से शरद पवार की तारीफ की थी, उनको अपना राजनीतिक गुरु और मार्गदर्शक करार दिया था। वहां नरेंद्र मोदी ने यह कहने से भी गुरेज नहीं किया था कि गुजरात के दिनों में शरद पवार ने उनका हाथ पकड़कर राजनीति सिखाई थी।
हालांकि अमित शाह के इस बयान के बाद अब खुद अमित शाह घिर गए हैं। लोग उन पर ही तंज कस रहे हैं कि आपको शरद पवार के अगर काम जानने हैं तो खुद मोदी जी का बयान सुन लीजिए।
शरद राव को कभी भी मिलिए, शरद राव को कभी भी मिलिए, अगर आप 10 मिनट भी बात करोगे, इवन क्रिकेट के संबंध में, एक बार मैं भी क्रिकेट की दुनिया में आ गया था काम में और वे भी थे, तो उसके कारण मुझे मिलना होता था। क्रिकेट की बात अगर 8 मिनट हुई है तो 5-10 मिनट तो वो किसान की बात निकाल के ही रहते थे। विषय क्रिकेट का हो, चर्चा क्रिकेट की करनी हो, लेकिन वो बात तुरंत किसान पर आ जाते थे। उनके मन मस्तिष्क में गांव, किसान और कृषि में भी आधुनिकता, इनोवेशंस, टेक्नोलॉजी को कैसे लाना और पोस्ट हार्वेस्टिंग एक्टिविटी, इन चीजों पर वो ज्यादा बल देते थे।
सिर्फ यही नहीं, 2017 तक एक दूसरे के शान में कसीदे पढ़ने वाले भारतीय राजनीति के दो दिग्गज भले ही आज एक दूसरे के राजनीतिक दुश्मन हैं, लेकिन संसद में भी मोदी ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की जमकर तारीफ की थी। संसद में पीएम मोदी ने एनसीपी की तारीफ करते हुए कहा था कि जनता का दिल जीतना कोई इनसे सीखे। पीएम मोदी ने कहा कि एनसीपी ने खुद में यह अनुशासन तय किया है कि विरोध में बेल नहीं जाएंगे। ऐसा करने से ना तो हमारी राजनीति में कमी आई और ना ही एनसीपी की। पीएम ने कहा कि तमाम पार्टियों, जिसमें भाजपा भी शामिल है, उसे एनसीपी से सीखना चाहिए कि वेल में ना जाकर भी जनता का दिल जीता जा सकता है। पीएम मोदी ने कहा था कि एनसीपी के सांसद हाउस के बेल में नहीं जाते हैं, ये उनका अनुशासन है। वो अपनी बात को बहुत प्रभावी ढंग से रखते हैं। बेल में ना जाने के बावजूद उनका राजनीतिक विकास बढ़ा है।
मैं आज, हो सकता है मैं जिनका उल्लेख कर रहा हूं इसके सिवाय भी लोग होंगे, लेकिन मैं दो दलों का आज मैं उल्लेख करना चाहूंगा, एक एनसीपी और दूसरा बीजेडी। और किसी का नाम छूट जाए तो मुझे क्षमा करना, लेकिन मैं दो का उल्लेख कर रहा हूं। इन दोनों दलों की विशेषता देखिए, उन्होंने खुद ने डिसिप्लिन तय किया है कि हम वेल में नहीं जाएंगे। हम सभी राजनीतिक दलों को सीखना होगा, इंक्लूडिंग my party, हम सबको सीखना होगा कि ये नियम का पालन करने के बावजूद भी न एनसीपी की राजनीतिक विकास यात्रा को कोई रुकावट आई है, न बीजेडी की राजनीतिक विकास यात्रा को रुकावट आई है। मतलब वेल में न जाकर के भी लोगों के दिल जीत सकते हैं।
लेकिन कितनी हैरानी की बात है कि मोदी जी शरद पवार की तारीफ करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते, उनकी पार्टी को अनुशासन वाली पार्टी बताते हैं, अमित शाह उन्हें ही बोझ बता रहे हैं। अब शाह के इसी बयान ने राजनीति के गलियारों में खलबली मचा दी है कि आखिर अमित शाह का इशारा क्या है? क्या ये एक तरह से मोदी की बात काटना या गिराना नहीं हुआ? क्या ये मोदी को गलत साबित करना नहीं हुआ? कुछ लोगों ने तो ये भी कहना शुरू कर दिया, कहीं ऐसा तो नहीं मोदी और अमित शाह के बीच ही कुछ ठीक नहीं है, तभी मोदी अमित शाह की और अमित शाह मोदी की बात काटते। दरअसल इस तरह के तमाम कयासों ने जोर इसलिए पकड़ लिया क्योंकि जब नीतीश कुमार की एनडीए में वापसी हुई थी तब अमित शाह का एक वीडियो बहुत तेजी से वायरल हुआ था, जिसमें वो कह रहे थे कि नीतीश के लिए अब एनडीए के दरवाजे बंद हो चुके हैं।
और मैं पर एक बात स्पष्ट कर देता हूं, किसी के मन में ये संशय हो कि चुनाव के परिणामों के बाद नीतीश बाबू को फिर से भाजपा एनडीए में लेगी, तो मैं बिहार की जनता को स्पष्ट कह देना चाहता हूं और लल्लन बाबू को भी स्पष्ट कहना चाहता हूं, आप लोगों के लिए भाजपा के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो चुके।
अमित शाह खुले मंच से चिल्ला चिल्ला कर कह रहे थे कि अब ये वापसी संभव नहीं है, लेकिन कुछ समय बाद ही खबर आती है कि नीतीश और बीजेपी ने हाथ मिला लिया है। इसके बाद अमित शाह की खूब किरकिरी हुई थी। शाह की अपनी ही पार्टी में नहीं चलती, उनकी बात का कोई वजन नहीं है, वगैरह वगैरह। सोशल मीडिया पर खूब मजाक भी बना था। इसलिए अब जब मोदी के गुरु को अमित शाह ने महाराष्ट्र पर बोझ बता दिया तो इस बात ने जोर पकड़ लिया कि अमित शाह ने मोदी को गलत साबित करने की कोशिश की है। खैर, इन कयासों में कितनी सच्चाई है ये बता पाना तो अभी मुश्किल है, लेकिन अमित शाह के इस तंज ने महाराष्ट्र का सियासी पारा जरूर गरमा दिया है और बीजेपी के अंदर ही अंदर मची खींचतान को भी कहीं ना कहीं उजागर कर दिया है। अब देखना होगा कि बीजेपी इस चिंगारी को कैसे बुझाती है। तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, व्हाट्सएप पर फॉलो कीजिए। हमें बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइए। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।